आपके लिए चिड़ावा शहर में खुल चुका है राजस्थली रिसोर्ट, वह भी स्विमिंग पूल के साथ, जहां आपको स्विमिंग पूल के साथ साथ स्वादिष्ट खाना और फैमिली के लिए बैठने की उत्तम व्यवस्था मिलेगी, वह भी गार्डन के साथ। चाहे खाना खाने जाना हो आपको फैमिली के साथ, चाहे जाना हो आपको डेट पर, या देनी हो दोस्तों को पार्टी, तो चले आइए राजस्थली रिसोर्ट पर, क्योंकि राजस्थली का है वादा, खाने में रखेंगे आपके लिए स्वाद ज़्यादा। नमस्कार, मैं पंकज कुमार, कैमरामैन संदीप के साथ चिड़ावा शहर के नज़दीकी गांव चौहानों की ढाणी के अंदर इस वक्त मौजूद है और बिल्कुल DP चोरी की वारदात जो है वो बढ़ती जा रही है। बिल्कुल मैं DP की कौन सी बात कर रहा हूँ, आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर लगी हुई DP की बात नहीं कर रहा, ये अलग ही DP है, इससे लाइट जो है ग्रामीणों को मिलती है, उस DP की बात कर रहा हूँ मैं। कहीं ना कहीं ये चिड़ावा पुलिस के लिए या फिर पुलिस के लिए नासूर बन सकता है, क्योंकि ये जो गैंग है चलती हुई लाइन के अंदर ही DP चोरी की वारदात को अंजाम दे देती है। बिल्कुल इसके अंदर हो सकता है कि विभाग के कर्मचारियों की मिली भगत भी हो सकती है। बिल्कुल ऐसा ही मामला कुछ साल भर पहले का ही है, मंडेला थाने के अंतर्गत मामला था। वहाँ के कुछ कर्मचारियों की मिली भगत से ही DP चोरी का मामला जो है वो सामने आया था, पर्दाफाश हुआ था उसका, पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार भी किया था। लेकिन अब ये दूसरी वारदात जो है चिड़ावा शहर के नज़दीकी है। बिल्कुल एक वारदात चिड़ावा पिलानी रोड पर हो चुकी है, वहाँ से पांच DP एक ही रोड पर से चुराई गई थी और आज जो है गांव के अंदर से दो DP की वारदात, चोरी की वारदात जो है वो सामने आई है। ग्रामीण यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है, पास में ही स्कूल है, स्कूल के बच्चों को भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीणों से बातचीत करते हैं, वो क्या कहते हैं। स्कूल के जो प्रधानाध्यापक है वो भी हमारे साथ है। मैडम, क्या मामला है और कब से ये वारदातें हो रही है?
सर, मैं यहाँ से दो साल से कार्यरत हूँ और यहाँ पर तीन बार ताले टूट चुके हैं। दो बार टॉयलेट बाथरूम के अंदर भी असामाजिक तत्वों ने हमारे टॉयलेट्स बाथरूम जो थे वो पूरे डैमेज कर चुके थे, नल वगैरह सारे तोड़ चुके हैं। ताला टूटा था, उसकी शिकायत हमने इकतीस दस दो हज़ार तेईस को प्रशासन को की थी, जिसमें प्रहलाद सिंह जी ने जांच अधिकारी लगा करके यहाँ पे जांच भी की थी, लेकिन उसका कोई अभी तक रिजल्ट हमारे पास में प्राप्त नहीं हुआ है।
स्कूल में लड़कियां भी हैं?
बिल्कुल हैं जी।
तो ये तो गंभीर विषय है।
बहुत गंभीर विषय है, लेकिन बार बार शिकायत करने के बावजूद भी यहाँ पर किसी प्रकार की कोई व्यवस्था हमें प्राप्त नहीं हो रही है।
हाँ, बिल्कुल कुछ ग्रामीण भी हमारे साथ हैं। किस तरह का ये मामला है, चोरी की वारदात जो बार बार हो रही है?
ये दो डिप्पी हैं अपने गांव की, तो ये रात को लगभग एक से और तीन के बीच के लगभग तोड़ी गई है। तो इसमें 20-25 कनेक्शन है, तो रात से ही सप्लाई बाधित है। और इससे जो ये हमारे शहीद मनरूप सिंह सीनियर तक स्कूल है, तो बच्चों की पढ़ाई भी बाधित है। और अब पता नहीं प्रशासन मतलब कब तक ये रख के जाएगा। एक ये नज़दीक दूसरी जो डिप्पी है, ये भी बारह महीने पहले भी उतारी गई थी, पुलिस को सूचना दी गई, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। जो इसके अंदर जो तांबा पड़ा था वो भी पुलिस लेके चली गई। वो जो खोखा है इनका वो आज तक भी पड़ा हुआ है। और ये DP जो अब तोड़ी है वो भी पड़ी हुई है, उसकी तारबंदी भी काट दी गई है। और ये जो खेल का मैदान है सामने आप देख रहे हो, ये भी काट दिया गया है।
तो पावर हाउस वाले जो खाली जो सामान पड़ा है DP का वो भी नहीं उठा कर ले
नहीं, वो अभी पड़ा, आप देख लो, अभी तक भी मौजूद है।
हाँ तो आपके गांव में बार बार ये चोरी की वारदात हो रही है, अभी छोटी है और बड़ी भी है ये एक तरह से, और स्कूल में भी काफ़ी परेशानी हो रही है, बच्चों को आज जो है बिना लाइट के ही पढ़ना पड़ेगा।
हाँ जी, चोरी का बहुत गंभीर विषय है। इससे पहले भी अपने बाबा पूर्णदास जी के मंदिर में भी चोरी हो चुकी कई बार। अपने गांव में सेठ हैं, उनके भी दो गाटर पट्टी ऐसे सामान उठा के ले गए। गांव में बहुत चोरी की ज़्यादा वारदात बढ़ रही है काफ़ी समय से, बहुत गंभीर विषय है। आए दिन हर दिन चोरी का मामला होता जा रहा है। और अब ये स्कूल में जो बच्चे हैं पढ़ने वाले, ये भी रात को हुआ है, इसमें बहुत समस्या आ रही है। बच्चों को सभी परेशान हैं, ग्रामीण भी बहुत परेशान है इस चोरी के मामले से, बहुत ज़्यादा तकलीफें हैं गाँव।
बिल्कुल आपको बता देता हूँ कि चौहानों की ढाणी में इस वक्त मौजूद चिड़ावा शहर के नज़दीक ये एक ढाणी है और गांव है। आपको बता देता हूँ कि सरकारी स्कूल जो है वो यहीं पास में ही है, उसके सामने से ही दो पोल के ऊपर से जो DP है जो चोरी की जो है वारदात जो सामने आई है। लेकिन इससे शर्म की बात यह कि लगभग एक साल पहले भी यहाँ पर ऐसी ही वारदात हुई थी, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं हो पाई है। पावर हाउस के जो अधिकारी कर्मचारी है उनकी तरफ से भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। जो सामान जो है चोरी का जो चोरी कर कर ले गए थे उसके बाद जो DP पड़ी हुई है वो ऐसी की ये ऐसी पड़ी हुई है। लगभग एक साल पहले की ये घटना है, लेकिन आपको बता देता हूँ कि चिड़ावा शहर के नज़दीकी ही जो गाँव है ये वहाँ की घटना है। लेकिन इसके साथ ही श्रीधर यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पर ही कल परसों में ही पांच DP एक साथ ऑन रोड से चोरी की गई है। चोरों की हिम्मत इतनी है कि ऑन रोड से वो चोरी की वारदात कर रहे हैं, चालू लाइन के अंदर जो है वो चोरी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पर सरकारी स्कूल के जो बच्चे हैं आज वो गर्मी में, वैसे ही गर्मी का जो तेवर है वो काफ़ी बढ़ चुका है, बारिश आ नहीं रही है, तो वो बच्चे जो है गर्मी में पढ़ने के लिए मजबूर है। बिल्कुल चिड़ावा पुलिस या फिर आसपास की जो पुलिस थाने हैं उनको भी इस ओर ध्यान देना होगा, नहीं तो ये आज ये वारदात जो है ये छोटी है, ये आगे जाकर बड़ी भी होगी, तब उनको फिर बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। बिल्कुल ये वारदात छोटी नहीं है, वारदात है, ये कहीं ना कहीं उनके लिए नासूर बनने वाली है। अभी के लिए इतना ही, देखते रहे Shiv Nagari टाइम्स, जुड़े रहे Shiv Nagari टाइम्स के साथ।
मेरे को मोबाइल पे सूचना मिली कि ब्राह्मणों की ढाणी के पास दो ट्रांसफार्मर सिंगल फेस के चोरी हो गए। मैंने मौके पे देखा, ग्रामीणों की शिकायतें सुनी। लगभग रात को 12 से 1 बजे का समय बताया जा रहा है। मौका मैंने देख लिया है, पूरी डिटेल्स लेके हम अभी पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज करवाएंगे, उसके बाद ही सप्लाई रिस्टोर की जाएगी।
मैम, साल भर पहले भी एक साल भर पहले भी एक DP चोरी हुई थी, वो अभी तक नहीं उठाई गई यहाँ से।
वो तो पुलिस थाने वाले करवाएंगे ना, हम एफआईआर दर्ज करवा देते हैं, मौका जांच करते हैं, उसके बाद जो मौके पे जो सामान बरामद होता है वो उसकी प्रजप्ति बनाते हैं।